मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर के अध्यक्षता में आयोजित मंत्री मंडल की बैठक में उद्योगों में न्यूक्तु होने वाले करमचारियों को एक हजार उपे प्रतिमाहा की दर से अधिक तम दो वर्षों के लिए कौशल विकास भत्ता प्रदान करने का निर्ने लिया गया ऐसे सभी युवाक जिनकी शारिरिक अक्षमता 50 प्रतिशत से अधिक है उन्हें इस योशना के अंतरगत 1500 रुपे प्रतिमाहा की दर से ये भत्ता दिया जाएगा और ये भत्ता निजी क्षेत्र में काम करने वाले ऐसे करमचारियों को मिलेगा जिनका मासिक वेतन 15,000 रुपे तक है मंत्री मंडल ने हिमाचर प्रदेश के में धावी विद्यार्थियों को संख लोग सेवा आयोग करमचारी जैन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगी परिक्षाओं की कोचिंग के लिए मेगा प्रोत्साहन योशना शुरू करने का निरने लिया योशना के अंतरगत एक लाख रूपे की आर्थिक साहायता प्रदान की जाएगी बशर्ते विद्यार्थि की सलाना पारिवारिक आये दो लाग पचास हजार रूपे से अधिक ना हो चालू विद्वर्ष के दौरान इस योशना के तहत पांच करोड रूपे खर्च किये जाएंगे मंत्री मंदल ने ग्रामीन क्षेत्रों में गुनात्मिक स्वास्थे सेवाओं की बेहतर पहुंच वास्वगमता पूर्व खर्चा वहन करना सो निशित करने और निजी क्षेत्र द्वारा स्वास्थे क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देने और सारवजनिक स्वास्थे लक्षों के साथ सरेंखन के लिए और स्वास्थे प्रणाली को प्रभावी कुशल सुरक्षित और किफाईती बनाने के लिए राजी में स्वास्थे में सहभागीता योजना आरंभ करने का निर्णे लिया मंत्री मंडल ने के नौर जिले में 780 मेगावाट जंगी थोपन बोवारी जल विद्यूत पर्योजना का निर्मान कार है सतलो जल विद्यूत निगम स्मिती को देने का निर्णे लिया मंत्री मंडल ने पुलिस विभाग में 32 वर्ष से अधिक सिवाकाल पूरा करने वाले मानत मुख्या आरक्षी और मुख्या आरक्षी की सिवाओं को मानत सहायक उपनरीक्षक में पदोनित करने की सधहनतिक स्वीकृती प्रदान की मंत्री मंडल ने शिक्षकों की कमी से निपटने के लिए शिक्षा विभाग में सीधी भरती के माध्यम से अनुबंध अधार पर विभिन विश्यों में सनाद को तर शिक्षकों के 230 पदों को भरने की सुईक्रिती भी प्रदान की इसके लावा मंत्री मंडल ने राज की अभियड कॉलिश धरमशाला में विभिन श्रेणियों के 6 अत्रिक पदों को स्रेजित करने वो भरने की मंजूरी प्रदान की मंत्री मंडल ने मैसर्स गायतरी जल्विद्यूत परियोशना को आवंटित बरनुवाला बरून्थ लगु जल्विद्यूत परियोशना को दो चरणों में विभाजित करने का फैसला लिया मंदी जिला में मंदी सदर विकास खंड और सराज विकास खंड को पुनर गठित कर विभिन श्रेणियों के दस पदों किस रेजन सहित एक नया विकास खंड बाली चौकी गठित करने का निर्ने लिया मंत्री मंदल ने सिर्मोर मंदी वा उना जिला की आठप्रात्मिक पाठशालाओं का स्तरों नयन कर माध्यमिक पाठशाला और दो माध्यमिक पाठशालाओं को उच्छ पाठशालाओं में स्तरों नयन करने का निर्ने लिया मंत्री मंडल ने आर्थी की एवं सांखे की विफाग में परियोजना निदेशक का नया पद स्रेजित करने का भी निरने लिया ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिमला